नमस्कार मेरे आत्मीय मित्रों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor PSM PG college, geography department Kannauj, आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल लर्न ज्योग्राफी में। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने बात की थी पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजी की, जिसमें हमने देखा था इकोलॉजी का अर्थ क्या है, इस शब्द को सर्वप्रथम किसने दिया था, इकोलॉजी के कौन-कौन से घटक हैं, इकोलॉजी का विषय क्षेत्र क्या है, और साथ ही साथ हमने देखा था कि इकोलॉजी को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। ठीक है दोस्तों, आज हम एक नए टॉपिक की शुरुआत करते हैं जिसका नाम है पारिस्थितिकीय या जैविक अनुक्रम यानी इकोलॉजिकल या BIOTIC SUCCESSION। ठीक है दोस्तों, और इस वीडियो से संबंधित जो पीडीएफ है आपका, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा आपको। हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपके लिंक रहेंगे जहां से आप डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज शुरू करते हैं एक नए टॉपिक को, पारिस्थितिकी या जैविक अनुक्रम। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस आप डायग्राम को आप देख सकते हैं। इस डायग्राम में आपको दिखाई दे रहा है कि जो वनस्पतियां हैं वो छोटे से क्षेत्र, छोटे से आकार से लेकर कैसे धीरे-धीरे बड़ी होती चली जा रही हैं। ठीक है, तो आप अनुक्रम यानी कि सक्सेशन को ऐसे समझ सकते हैं कि किसी भी चीज़ का क्रमिक अवस्थाओं से होकर के विकास। जैसे मनुष्य का ही क्रमिक विकास होता है, वो पहले जन्म लेता है, फिर बाल्यावस्था होती है, फिर किशोर अवस्था, फिर युवावस्था, और जब <clears throat> इसके बाद वयस्क और इसके बाद वृद्ध होता है। तो ये क्रमिक अवस्थाएं होती हैं। ठीक उसी प्रकार प्रकृति की सभी चीज़ों में अवस्थाएं होती हैं जो जैविक होती हैं। ये आपको याद रखना है, जैविक अव-, वस्तुओं या तत्वों में आपकी सक्सेशन होता है यानी अनुक्रम होता है। इसलिए आपका टॉपिक है जैविक अनुक्रम। ठीक है, चलिए हम इसे एक बार पढ़ने के बाद और ठीक से देखेंगे, पहले हम बात कर लेते हैं। जैविक समुदायों की प्रकृति गतिक होती है। ठीक है, यानी कि ऐसा नहीं है कि एकदम से वृद्धि नहीं होती, उसका धीरे-धीरे क्रमिक विकास होता है यानी गतिक होती है, और ये समय के साथ परिवर्तित होते रहते हैं। ठीक है, वह प्रक्रम जिसके द्वारा किसी क्षेत्र में पाई जाने वाली वनस्पति और जंतु प्रजातियों के समुदाय समय के साथ दूसरे समुदाय में परिवर्तित हो जाते हैं या दूसरे समुदाय उनका स्थान ले लेते हैं, उसे हम पारिस्थितिकीय अनुक्रम कहते हैं। ठीक है, यानी कहने का मतलब है कि समय के साथ एक समुदाय दूसरे समुदाय में परिवर्तित हो जाता है या एक दूसरा समुदाय उसका स्थान ले लेता है, उसे हम पारिस्थितिकी अनुक्रम कहलाते हैं। ठीक है, इस परिवर्तन में जैविक और अजैविक दोनों घटक सम्मिलित होते हैं। ठीक है, इसमें ऐसा नहीं है केवल जैविक घटक का, अजैविक घटक भी सम्मिलित होते हैं इसमें।
आगे देखते हैं, यह परिवर्तन समुदाय के क्रियाकलापों और उस विशेष क्षेत्र के भौतिक पर्यावरण के द्वारा होता है। ठीक है, यहाँ एक तरफ जैविक कार्य, जैविक तत्व हैं वो भी कार्य कर रहे हैं और वहाँ का भौतिक पर्यावरण भी कार्य कर रहा है। भौतिक पर्यावरण परिवर्तनों की प्रकृति, दिशा, दर व इष्टतम सीमा को प्रभावित करता है। यानी भौतिक पर्यावरण किनको किनको प्रभावित कर रहा है? प्रकृति को, दिशा को, दर को और इष्टतम सीमा को प्रभावित करता है। ठीक है, अनुक्रम के दौरान वनस्पति और जंतु दोनों ही समुदाय परिवर्तन से गुजरते हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है। काउल्स, क्लीमेंट्स ने अपने अपने तरीके से पारिस्थितिकी अनुक्रमण को परिभाषित किया है, परंतु सर्वप्रथम अनुक्रमण को स्वीडन के हुल-, हुल्ट ने 1885 में दिया था या बताया था। तो अनुक्रम को किसने पहले सर्वप्रथम बताया? स्वीडन के हुल्ट ने 1885 में बताया। ठीक है, आगे देखते हैं। अनुक्रमण समुदाय विकास की क्रमिक क्रिया है। ठीक है, जो अनुक्रमण है वह समुदाय की, समुदाय के विकास की क्रमिक क्रिया है, जिसमें समय के अनुसार जातियों की रचनाएँ भी परिवर्तित होती रहती हैं। ठीक है, अब हम देख लेते हैं, इस चित्र को फिर से देख लेते हैं और आप समझ सकते हैं कि वनस्पतियों में समय के साथ विकास किस प्रकार होता चला जा रहा है। पहले ये छोटी हैं, फिर इसके बाद बड़ी है, फिर इसके बाद बड़ी, उससे बड़ी, फिर इससे बड़ी, फिर इससे बड़ी, और ये अन्यथा सबसे लास्ट ये चरम सीमा है आपकी। ठीक है, इसी को हमने पिछले वाली वीडियो में जलवायु की, जलवायु चरम सीमा भी कहा था और चरम सीमा भी कहा था। ठीक है, यानी कि इस चित्र के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि पहले किसी भाग में, मान लीजिए कि कोई भाग है जहाँ पर कोई भी वनस्पति नहीं, तो पहले छोटी-छोटी वनस्पतियों का विकास होगा, फिर धीरे-धीरे बड़ी-बड़ी वनस्पतियों का, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, इस प्रकार बढ़ती हुई क्रम से विकास होता चला जाता है। यही आपका अनुक्रम कहलाता है। ठीक है दोस्तों, अब हम देख लेते हैं अनुक्रमण के निम्न प्रकारों को देख लेते हैं। अनुक्रमण को निम्न प्रकार में विभक्त किया जा सकता है, यानी अनुक्रमण के प्रकार कौन से हैं? प्राइमरी सक्सेशन यानी कि प्राथमिक अनुक्रमण, सेकेंडरी सक्सेशन यानी कि द्वितीयक अनुक्रम, autogenic succession, allogenic, autotrophic succession और हेट्रोट्रॉफिक सक्सेशन। ठीक है, इसे अभी हम हिंदी में भी देख लेते हैं, फिर इसके बाद एक बार और समझ लेंगे। ये आपके अनुक्रमण के प्रकार हैं: ऑटोजेनिक, एलोजेनिक, विचलित अनुक्रमण यानी कि डिफ्लेक्टेड सक्सेशन, अभिप्रेरित यानी induced succession, autotrophic succession, heterotrophic succession, प्राथमिक यानी प्राइमरी सक्सेशन और द्वितीयक यानी कि सेकेंडरी सक्सेशन। ठीक है, अब हम इन्हें एक एक करके देख लेते हैं।
इन सक्सेशन यानी अनुक्रमण में आपको केवल और केवल की पॉइंट्स पकड़ने हैं, ठीक है। तो ऑटो का अर्थ होता है स्वयं, ये हम भी जानते हैं। जैनिक का अर्थ होता है उत्पादन या कारण, ठीक है। अर्थात ऑटोजेनिक उत्तराधिकार, सक्सेशन यानी कि अनुक्रमण को उत्तराधिकार भी कहते हैं, ये भी आप याद रखिए, अनुक्रमण को उत्तराधिकार कहते हैं। एक पारिस्थितिक तंत्र के भीतर जैविक कारकों के द्वारा, जैविक कारकों द्वारा संचालित पारिस्थितिकी उत्तराधिकार को संदर्भित करता है। तो आपका जो की पॉइंट है आपको ये पकड़ना है कि जैविक कारकों द्वारा जो भी अतुक, अ, अ, अनुक्रमण होता है वो कौन सा अनुक्रमण है, ऑटोजेनिक अनुक्रमण है, ठीक है। इसके बाद दूसरा है आपका एलोजेनिक, इसको भी देख लेते हैं हम। पारिस्थितिकी में एलोजेनिक उत्तराधिकार एक पारिस्थितिक तंत्र के अजैविक घटकों द्वारा संचालित होता है, ठीक है। ऑटोजेनिक में क्या था, जैविक घटकों द्वारा संचालित होता है और एलोजेनिक अजैविक घटकों द्वारा संचालित होता है, ठीक है। तो आपको ये की पॉइंट ही याद रखने हैं। इसके बाद है आपका विचलित अनुक्रमण यानी डिफ्लेक्टेड, ठीक है। विक्षेपित उत्तराधिकार तब होता है जब मानव गतिविधियाँ, गतिविधि आगे के उत्तराधिकार को रोकने के कारण एक समुदाय स्थिर रहता है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे मानव गतिविधियाँ इंपॉर्टेंट है। मानवीय गतिविधि, मानव गतिविधि आगे के उत्तराधिकार को रोकने के कारण एक समुदाय स्थिर रहता है। मानवीय गतिविधियाँ अक्सर चरमोत्कर्ष समुदाय को बनने में रोकती हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए नियमित घा-, नियमित घास काटना व पशुओं का चराना। तो विचलित अनुक्रमण किसके कारण होता है, मानव गतिविधियों के कारण होता है, ठीक है। इसके बाद आगे है सामान्य अनुक्रमण जो किसी बाह्य कारक के कारण सामान्य दिशा से हटकर अस्थायी चरम अवस्था तक पहुँच जाता है, ठीक है। इसके बाद अगला अनुक्रमण है आपका अभिप्रेरित यानी इंड्यूस्ड सक्सेशन, इसे भी हम देख लेते हैं। मानव गतिविधियों का पारिस्थितिक तंत्र और उनके बदलने के तरीके पर एक शक्तिशाली प्रभाव हो सकता है। इसे मानव प्रेरित उत्तराधिकार के रूप में भी जाना जाता है, जो उन परिवर्तनों को जन्म दे सकता है जो अक्सर अप्रत्याशित होते हैं और कभी-कभी उन लाभों के लिए गंभीर रूप से हानिकारक होते हैं जो लोग पारिस्थितिक तंत्र से प्राप्त होते हैं, ठीक है। यानी कि ये मानव के द्वारा अभिप्रेरित होता है, मानव गतिविधियाँ इसमें भी इम्पोर्टेंट होती हैं आपकी, ठीक है। इसके बाद हम आगे देखते हैं ऑटोट्रॉफिक अनुक्रमण, इसे भी हम देख लेते हैं।
ऑटोट्रॉफिक अनुक्रमण क्या होता है? ऑटोट्रॉफिक अनुक्रमण यानी उत्तराधिकार को एक ऐसी प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जाता है जिसमें हरे पौधों की संख्या शुरू में जानवरों की संख्या से काफ़ी अधिक होती है। ये आपका की पॉइंट आपको याद रखना है कि ऑटोट्रॉफिक में हरे पौधों की संख्या किससे अधिक है? जानवरों की संख्या से, ठीक है। अकार्बनिक यौगिकों से संबंध समृद्ध माध्यम में ऐसा अनुक्रम होता है, यानी इसमें अकार्बनिक तत्व अत्यधिक होते हैं, ठीक है। इनमें संख्या किसकी अधिक है? हरे पौधों की, और जानवरों की संख्या कम होती है। इसके बाद है आपका हेट्रोट्रॉफिक अनुक्रमण। इसमें विषमपोषी अनुक्रमण, हेट्रोट्रॉफिक अनुक्रमण को विषमपोषी अनुक्रमण भी कहते हैं। यह अनुक्रमण विषमपोषी जीवों के निरंतर और प्रारंभिक प्रभुत्व से होता है। यह एक जैविक वातावरण में शुरू होता है। ऐसा वहाँ होता है जहाँ बैक्टीरिया और फंगस जैसे जीवों की संख्या पौधों से अधिक होती है। पिछले वाले में क्या था? पौधों की संख्या अधिक थी जीवों से, लेकिन यहाँ पर बैक्टीरिया और फंगस की संख्या अधिक है पौधों से। तो ये आपका डिफरेंस है, इसे आप याद रखेंगे। इसके बाद है आपका प्राथमिक अनुक्रमण यानी प्राइमरी सक्सेशन। प्राथमिक अनुक्रमण खाली क्षेत्रों जैसे चट्टान, नवनिर्मित डेल्टा, रेत के टीले, ज्वालामुखी और द्वीप समूह, बहे हुए लावा, हिमानी हिमोढ़ यानी पीछे की तरफ हट रही हिम नदी के द्वारा बनाया गया अनावृत कीचड़ भरा क्षेत्र जहां पहले किसी भी समुदाय का अस्तित्व नहीं था, वहां पर होता है। तो यहाँ को आप, यहाँ आपको केवल एक ही चीज़ याद रखनी है कि प्राथमिक अनुक्रमण होता कहाँ है? खाली क्षेत्रों में होता है, ठीक है। यानी कि जैसे चट्टान है आपकी, मान लीजिए ये आपकी चट्टान है, इसमें कुछ भी नहीं है, तब यहाँ पे जो पहला सक्सेशन स्टार्ट होगा वो कौन सा होगा? प्राइमरी होता है, ठीक है। आगे देखते हैं। वह पौधे जो पहले खाली जगह जहाँ पहले मिट्टी नहीं थी में उगते हैं तो उन्हें अग्रगामी प्रजाति यानी एंटे एंटेरोग्रेड रेसेस कहलाती है। यानी कि जैसे ये चट्टान है, इसमें कुछ भी नहीं है, तो जो सबसे पहले पौधे उगेंगे आपके वो क्या क्या कहलाएंगे? अग्रगामी प्रजाति कहलाएंगे, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं। अग्रगामी पौधों के संग्रह को सामूहिक रूप से अग्रगामी समुदाय कहते हैं, ठीक है। अग्रगामी प्रजाति की वृद्धि दर बहुत अधिक होती है, यानी जो चट्टान पर सबसे पहले पौधे उगते हैं वो उनकी वृद्धि क्या होती है? सबसे अधिक होती है, परंतु जीवन काल इनका कम होता है, ये आपको याद रखना है। मान लीजिए कि ये एक चट्टान है आपकी, यहाँ पर जो पौधे प्रारंभ में उगेंगे उनकी वृद्धि क्या होगी? बहुत अधिक होगी, बहुत जल्दी जल्दी होंगे, ठीक है। लेकिन इनका जीवन काल बहुत कम होगा, हो सकता है कि एक महीने का हो, दो महीने का हो, ये जीवन काल इनका कम होता है, ठीक है। आगे देखते हैं।
प्राथमिक अनुक्रम का अवलोकन द्वितीय अनुक्रम की अपेक्षा कठिन होता है। क्यों कठिन होता है? क्योंकि इनका जीवन काल कम होता है, ठीक है। क्योंकि पृथ्वी पर ऐसे स्थान बहुत कम है जहाँ पहले से जीवों के समुदाय नहीं हो। यानी एक ये भी है कि प्राथमिक अनुक्रम का अवलोकन द्वितीय अनुक्रम की अपेक्षा कठिन होता है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी पर ऐसा कोई स्थान ही नहीं है जहाँ पर जीवों के समुदाय ना हो, ठीक है। यहाँ एक डायग्राम के माध्यम से कुछ चीज़ें दिखाने की कोशिश की गई है आपको। प्राथमिक अनुक्रम दिखाया गया है। ये आपकी नग्न चट्टान है, यानी कि खाली चट्टान है बिल्कुल। फिर इसके पहले सबसे पहले इसमें जो वनस्पति उगेगी वो लाइकेन होगी। लाइकेन का मतलब जो आपकी काई टाइप की होती है, ठीक है। इसके बाद लघुवर्षीय पौधे लाइकेन उगेंगे, ठीक है, लघुवर्षीय उगेंगे। इसके बाद फिर बहुवर्षीय साग घा साग और घास के चीज़ें वनस्पतियाँ उगेंगी। इसके बाद घास, झाड़ियाँ और छाया छाया अस, असह्य पेड़ उगेंगे। और इसके बाद छाया सहाय यानी कि छायादार पेड़ उगेंगे, ठीक है। तो ये हमारी क्या है, ये प्राइमरी सक्सेशन है आपका, प्राइमरी अनुक्रमण है, ठीक है। ये अग्रगामी अग्रणी अवस्थाएँ हैं, फिर मध्यम अवस्था और ये चरो चरो चरमोत्कर्ष अवस्था है, चरमोत्कर्ष अवस्था है, ठीक है। आगे देखते हैं। इसके अतिरिक्त प्राथमिक अनुक्रम में द्वितीय अनुक्रम की अपेक्षा अधिक समय लगता है, ठीक है, क्योंकि प्राथमिक अनुक्रम के दौरान मिट्टी बनने का प्रक्रम चलता है, जबकि द्वितीयक अनुक्रम उस क्षेत्र में द्वितीयक अनुक्रम उस क्षेत्र में प्रारंभ हो जाता है जहां मिट्टी पहले से मौजूद है, ठीक है। अग्रगामी समुदाय कहलाते हैं जो खाली क्षेत्र को सबसे पहले अपना वास स्थान बनाते हैं। यानी कि जैसे ये चट्टान है और यहाँ पर सबसे पहले जो पौधे उगेंगे उनके समुदाय को हम अग्रगामी समुदाय कहते हैं और अग्रगामी प्रजाति भी कहते हैं, ठीक है। जैसे सबसे पहले चट्टान पर लाइकेन आती है तो लाइकेन क्या है, एक प्रकार की अग्रगामी प्रजाति है। अग्रगामी समुदाय की जगह ऐसा समुदाय ले लेता है जिसमें विभिन्न प्रजातियों का सम्मिश्रण होता है, यानी समय के साथ जैसे परिवर्तन होता है। द्वितीयक समुदाय की जगह तृतीयक समुदाय ले लेता है। देखिए जो प्राथमिक यानी अग्रगामी समुदाय है उसका स्थान द्वितीयक ने ले लिया, ठीक है, और द्वितीयक की जगह तृतीयक ने ले लिया, और यह प्रक्रम क्रम अनुसार चलता रहता है। मतलब तृतीयक का चतुर्थक ले लेंगे, चतुर्थक का पंचम ले लेंगे, तो ये क्रम चलता रहता है जिसमें एक समुदाय की जगह दूसरा समुदाय लेता रहता है, ठीक है। जैसे अब हम इस चित्र में अगर देखें तो यहाँ पे पहले लाइकेन का समुदाय है, फिर लघुवर्षीय समुदाय हो गया, फिर बहुवर्षीय, फिर घास एवं झाड़ियों का समुदाय आ गया, फिर इसके बाद छायादार पेड़ों का समुदाय आ गया। तो ये क्रम लगातार बदलता रहता है, ठीक है।
आगे देखते हैं, प्रत्येक संक्रमण अस्थायी समुदाय जो अनुक्रम के दौरान अस्तित्व में आता है और दूसरे समुदाय के द्वारा विस्थापित कर दिया जाता है, वह अनुक्रम का चरण या अनुक्रमिक समुदाय कहलाता है। ठीक है, अनुक्रम का अंतिम चरण जिस समुदाय की रचना करता है उसे चरमोत्कर्ष समुदाय कहते हैं। ये हमने डायग्राम में भी देखा, यानी कि जो अंत में पौधे आपके जमेंगे वो कौन से क्या कहलाएँगे, चरमोत्कर्ष समुदाय यानी क्लाइमैक्स कम्युनिटी कहलाता है। आगे देखते हैं, चरमोत्कर्ष समुदाय स्थायी, परिपक्व, अधिक जटिल व दीर्घकालिक होता है। ये आपको याद रखना है। आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सा समुदाय दीर्घकालिक होता है या स्थायी होता है, परिपक्व और जटिल होता है, तो आपका आंसर होगा चरमोत्कर्ष समुदाय। ठीक है, आगे देखते हैं, एक दिए हुए क्षेत्र में समुदायों का संपूर्ण क्रम जिसमें अनुक्रम के दौरान एक समुदाय दूसरे का अनुवर्ती होता है, क्रम अवस्था कहलाता है यानी सेरे कहलाता है। ठीक है, सेरे का मतलब है एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तन। इस प्रकार समुदाय के जंतु भी अनुक्रम को दर्शाते हैं जो काफी हद तक वनस्पति अनुक्रम के द्वारा निर्धारित होता है। ठीक है, आगे देखते हैं, यद्यपि इन अनुक्रमिक चरणों के जंतु भी जंतुओं, जंतु भी जंतुओं के उन प्रकारों से प्रभावित होता है जो निकटवर्ती समुदाय से प्रवसन करने में सक्षम होता है। ठीक है, चरमोत्कर्ष समुदाय जब तक अबाध ही अबाध ही रहता है, यानी कि जब तक कोई बाधा नहीं होती है, तब तक कि वह प्रचलित जलवायु और पर्यावास कारकों के साथ अपेक्षाकृत स्थायी व गति गतिकीय साम्य रहता है। ठीक है, इसके बाद वह अनुक्रम जो उस स्थल पर गठित होता घटित होता है जहां आर्द्रता कम है, जैसे खाली चट्टान, जो इसे शुष्क शुष्कतारंभी, ठीक है, एक्स एक्स रर्च है। अनुक्रम जब किसी जलीय निकाय जैसे तालाब या झील में घटित होता है तो इसे जलारंभी यानी हाइड्रेर्च कहते हैं। ठीक है, ये प्राइमरी सक्सेशन है आपका। अब हम देख लेते हैं द्वितीयक अनुक्रम, सेकेंडरी सक्सेशन। अनुक्रम को उत्तराधिकार भी कहते हैं, यह भी आप याद रखेंगे। द्वितीयक अनुक्रम उस समुदाय का विकास है जो उस वर्तमान प्राकृतिक वनस्पति के पश्चात अस्तित्व में आता है जो समुदाय की रचना के बाद समाप्त हो जाती है, बाधित हो जाती है या प्राकृतिक परिघटनाओं जैसे तूफान, जंगल की आग या मानव संबंधी परिघटनाओं जैसे फसल की कटाई से नष्ट हो जाती है। ठीक है, द्वितीयक अनुक्रम अपेक्षाकृत तेज होता है, ठीक है, क्योंकि मिट्टी में आवश्यक पोषक तत्व के साथ बीजों का बड़ा भंडार तथा जीवों के अन्य प्रसुप्त अवस्थाएँ होती हैं।
द्वितीयक अनुक्रम को आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे आपकी एक चट्टान है, यहाँ पर प्राथमिक अनुक्रम हुआ आपका और पेड़ बड़े बड़े हो गए, ठीक है, लेकिन कोई भी ऐसी घटना घटित हुई कि जिससे ये अनुक्रम फिर से साफ हो गया पूरा, फिर से आपकी एक नग्न चट्टान आ गई, फिर इसमें जो अनुक्रम होगा वो आपका द्वितीयक अनुक्रम होगा, ठीक है, और ये तेज गति से होता है। आगे देखते हैं पादपों का अनुक्रमण। आवास की प्रकृति के आधार पर चाहे वह पानी हो या बहुत गीला क्षेत्र हो अथवा बहुत शुष्क क्षेत्र हो, पौधों के इस अनुक्रमण को क्रमशः जलरंभी और शुष्कतारंभी कहते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं जलरंभी अनुक्रमण जलमग्न क्षेत्रों में होता है, ये आपको याद रखना है। जलरंभी अनुक्रमण है तो कहाँ होता है? जलमग्न क्षेत्रों में। और अनुक्रमण अनुक्रमण श्रेणी हाइड्रिक से समोदिक परिस्थिति की ओर अग्रसित होती है। आगे देखते हैं, इसके विपरीत शुष्कतारंभी अनुक्रमण शुष्क क्षेत्रों में होता है और यह श्रेणी शुष्कता से समोदिक परिस्थिति की ओर बढ़ता है। अतः जलारंभी व शुष्कतारंभी दोनों ही अनुक्रमण मध्यम जल परिस्थिति में परिस्थिति ना तो बहुत शुष्क और ना तो बहुत जली, ठीक है, इस प्रकार होता है आपका। आगे देखते हैं, वह प्रजाति जो खाली एवं नग्न क्षेत्रों पर आक्रमण करती है उन्हें हम मूल अन्वेषक प्रजाति कहते हैं। आपका यहाँ कहने का अर्थ यह है कि जो खाली और नग्न क्षेत्रों पर आक्रमण करती है जो प्रजाति, उसे हम मूल अन्वेषक प्रजाति कहते हैं। प्रायः लाइकेन चट्टानों पर प्राथमिक अनुक्रमण करती है, ये हमने डायग्राम में भी देखा था, सबसे पहले चट्टान पर लाइकेन ही आती है, जो चट्टानों को पिघलने के लिए अम्ल का रिसाव करते हैं तथा अपरदन व मृदा निर्माण में सहायक होती है। बाद में ये बहुत छोटे पौधों जैसे ब्रायोफाइट के लिए मार्ग प्रशस्त करती हैं, जो मृदा की कम मात्रा में भी अपनी पकड़ बनाए रखने में सक्षम होते हैं। यानी कि चट्टान पर जो सबसे पहले वनस्पति उगती है वो लाइकेन के रूप में ही होती है। समय के साथ उनका स्थान बड़े पौधे द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है। अंततः कई चरणों के बाद एक स्थिर चरम अवस्था पर वन समुदाय का निर्माण हो जाता है। चरम अवस्था का मतलब अंतिम अवस्था, ठीक है। जब तक पर्यावरण नहीं बदलता चरम सीमा समुदाय स्थिर रहता है, ठीक है, यानी कि अगर कोई घटना नहीं घटित होती तो वो स्थिर रहता है। समय के साथ मरुस्थलीय आवास समोद्भिदीय में परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, जल में प्राथमिक अनुक्रमण में लघु पादप प्लवक मूल अन्वेषक होते हैं। ये समय के साथ जड़ वाले निम्न निम्न निम्नतम पादप निमग्न मुक्त खाली आवृत बीजियों द्वारा तत्पश्चात मुक्त खाली पादप नस्कुल अनुपादप कच्छ सादवल पादप कुंज पादप और अंततः पेड़ों द्वारा प्रतिस्थापित कर दिए जाते हैं, ठीक है।
अंततः वन ही वन अन, वन सॉरी अंततः वन ही पुनः चरम सीमा समुदाय होंगे। समय के साथ जलकाय स्थलीय परितंत्र में परिवर्तन होता जाता है। द्वितीय अनुक्रमण में प्रजाति का आक्रमण मृदा की स्थिति, जल की उपलब्धता, पर्यावरण तथा बीज व अन्य उपस्थित प्रवृद्ध पर निर्भर करता है। ठीक है, आगे देखते हैं। यद्यपि पहले से मृदा विद्यमान है, जहां अनुक्रमण दर बहुत तेज होती है और चरम अवस्था तेजी से प्राप्त होती है, यानी कि कहीं मान लीजिए ये चट्टान है आपकी और वहाँ पे मृदा पहले से विद्यमान है तो वहाँ पर तेज गति से अनुक्रमण होगा और चरम अवस्था जल्दी प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, आगे देखते हैं। समझने के लिए यह महत्वपूर्ण है कि अनुक्रमण विशेष रूप से प्राथमिक अनुक्रमण एक बहुत धीमी प्रक्रिया है, ठीक है, जो कथा तक पहुंचने में शायद हजारों वर्ष लग जाते हैं। महत्वपूर्ण तथ्य यह समझना है कि सभी अनुक्रमण चाहे पानी में हो या भूमि पर, एक ही प्रकार से चरम समुदाय आगे की ओर अग्रसर होता है। ठीक है, यहाँ पे कुछ पौधों के उत्तराधिकार इस डायग्राम के माध्यम से दिखाए गए हैं, उन्हें भी आप समझ सकते हैं। ऐसे पौधे जो जल में उगते हैं उन्हें हाइड्रोसेरे कहते हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है। जहाँ प्रचुर मात्रा में जल होता है वहाँ प्रारंभ होते हैं, जैसे तालाब, झील और जलधारा। ये क्वेश्चन आपसे मित्रों पूछे जाते हैं कि जल में उगने वाले पौधों को क्या कहते हैं, तो हाइड्रोसेरे। ठीक है, और मेसोसेरे मतलब अनुक्रमण उन क्षेत्रों में शुरू होता है जहाँ नमी की स्थिति होती है, यानी कि जल में उगने वाले हाइड्रोसेरे, नमी में उगने वाले मेसोसेरे। जीरोसेरे कहाँ पर होता है, तो अनुक्रमण उन क्षेत्रों में शुरू होता है जहाँ पानी के साथ नमी न्यूनतम मात्रा में होती है। यहाँ पे जहाँ पे मतलब जहाँ पे पानी और नमी दोनों की कमी है वहाँ जीरो सेरे उगने वाले पौधों को कहते हैं। ठीक है, यानी पानी में उगने वाले पौधे हाइड्रोसेरे, नमी में उगने वाले मेसोसेरे, और जहाँ पे पानी की कमी है, नमी की कमी है, वहाँ पे जीरो सेरे। ठीक है, इसके साथ आगे भी है, जैसे लिथोसेरे एक बंजर चट्टान पर प्रारंभ होता है, यानी बंजर चट्टान पर कौन सा, लिथोसेरे। खारे पानी में उगने वाले पौधे हेलोसेरे, ठीक है, और रेत पर उगने वाले समो समोसेरे, ये आपको याद रखना है, रेत पर उगने वाले पौधे आपके समोसेरे कहलाते हैं। यहाँ इंग्लिश में भी थोड़ा दिए गया है, जैसे hydrosere, succession start in regions where water in plenty, यानी जहाँ पर जल उपलब्ध है, जैसे पॉन्ड्स यानी तालाब, लेक, झील, stream, swamps. Mesosere, succession start in regions where moisture condition, यानी कि जहाँ पे नमी है। जीरो सेरे जहाँ पर अ, Moisture is present in minimum amount with water, यानी यहाँ पे नमी तो उपलब्ध है कम पानी के साथ, वहाँ पे जीरो सेरे होता है। लिथोस्फेयर आपकी बंजर भूमि पर होता है यानी बैरन रॉक। हेलोसेयर आपका सैलाइन वाटर यानी खारे जल में होता है। और साम, सामोसे पी सामोसेरे आपका इंटाइटिंग ऑन सैंड यानी बालू पर उगने वाले पौधे समोसेरे कहलाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक। इस वीडियो में हमने बात की कि पारिस्थितिकी अनुक्रम और जैविक अनुक्रम क्या होता है और ये कितने प्रकार का होता है, जिसमें हमने डायग्राम के माध्यम से समझने की कोशिश की अनुक्रम की प्राथमिक अवस्था और चरम अवस्था को। ठीक है दोस्तों, इसके साथ साथ अलग अलग क्षेत्रों में उगने वाले पौधों को हमने देखा कि किस क्षेत्र में उगने वाले पौधे को क्या कहते हैं। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो से संबंधित जो पीडीएफ है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा, वहाँ से आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में उसके लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा और आप पढ़ सकते हैं आराम से। ठीक है दोस्तों, तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। हमेशा प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और प्रसन्न रहिए। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद मित्रों।